हेलो साथियों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल SR JAJORIYA पर स्वागत है। और आज हम डिस्कस करेंगे VERB के वी वन यानी VERB की जो फर्स्ट फॉर्म है जिसे हम PRESENT FORM या BASE FORM कहते हैं, इससे आप वी फोर यानी जिसे हम VERB की ING फॉर्म भी कहते हैं या PRESENT PARTICIPLE में बदलने के नियम, यानी PRESENT FORM को आप PRESENT PARTICIPLE में कैसे बदलोगे। कहने का मतलब क्या हुआ कि VERB की फर्स्ट फॉर्म से वी फोर या हम कहें कि VERB की ING फॉर्म, वी फोर का मतलब VERB की फर्स्ट फॉर्म में ING लगाने का रूल्स क्या है, इस पर हम डिस्कस करेंगे। बहुत ही शानदार मजेदार टॉपिक है और स्टूडेंट्स बहुत समय से रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं, तो आपके लिए ये video है, ध्यान से देखें, पूरा देखें। मैंने सभी रूल्स को विस्तार से समझाया हुआ है। यदि आपने ये देख लिए तो समझो कि आपको ING फॉर्म से संबंधित किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी। अब सबसे पहले ये जान ले हम कि जो VERB है हमारी MAIN VERB, उसकी कौन-कौन सी फॉर्म होती है या हम कहें क्रिया के रूप। तो VERB की पांच फॉर्म होती है। पहली जिसे हम वी वन कहते हैं, ये PRESENT FORM या BASE FORM कहते हैं, यानी VERB की फर्स्ट फॉर्म, जैसे गो, ईट, ड्रिंक, लाफ। दूसरी होती है वी टू, यानी जिसे VERB की सेकंड फॉर्म कहते हैं, या हम कहें कि ये पास्ट फॉर्म, यानी VERB की सेकंड फॉर्म का नाम होता है पास्ट फॉर्म, जैसे वेंट, एट, ड्रिंक, लाफ। और तीसरी जो होती है यानी VERB की थर्ड फॉर्म, जिसे हम वी थ्री या पास्ट पार्टिसिपल कहते हैं। तो जब भी पास्ट पार्टिसिपल का नाम आए आप समझ जाना कि VERB की थर्ड फॉर्म है यानी वी थ्री है, जैसे गॉन, इटन, ड्रंक, लाफ्ड। चौथी है PRESENT PARTICIPLE। PRESENT PARTICIPLE यानी VERB की ING फॉर्म जिसे हम वी फोर कहते हैं। तो ये ध्यान रखना, पास्ट पार्टिसिपल VERB की थर्ड फॉर्म होती है, जबकि PRESENT PARTICIPLE VERB की फोर्थ फॉर्म, या जिसे हम कहें कि VERB की ING फॉर्म यानी वी वन जो VERB की फर्स्ट फॉर्म है उसमें ING जोड़ा जाता है, जैसे गोइंग, ईटिंग। और सबसे लास्ट है VERB की फिफ्थ फॉर्म जिसे हम वी फाइव कहते हैं, इसको हम एस फॉर्म भी कहते हैं क्योंकि इसमें VERB की फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस लगाया जाता है, जैसे गोज, ईट्स, लाफ्स। तो ये VERB की पांचों फॉर्म होती है, आपको समझ में आ गया होगा। एक बार इसका फोटो ले ले, स्क्रीनशॉट ले ले और आराम से बैठ के इसका रिवाइज करें ताकि आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए कि VERB की कितनी फॉर्म होती है और उनका क्या-क्या नाम है। V one, V two, V three, V four तो हम कहते ही हैं, इसके अलावा VERB की first form, second form, third form या ING फॉर्म या एस फॉर्म हम कहते हैं। इसके अलावा इनके और क्या नाम है, जैसे प्रेजेंट या BASE FORM, फिर past form, past participle, present participle और एस फॉर्म। अब हमारा आता है कि VERB की फर्स्ट फॉर्म से हम VERB की फोर्थ फॉर्म यानी वी फोर कैसे बनाएंगे, ING फॉर्म। तो एक सामान्य रूल है, जनरल रूल, कि सामान्यतः VERB के अंत में आप ING जोड़ दो कि भाई जो VERB की फर्स्ट फॉर्म है ना, BASE FORM, उसमें ING लगा दो तो हमारी VERB की फोर्थ फॉर्म बन जाएगी, यानी PRESENT PARTICIPLE बन जाएगी। लेकिन अगर ये इतना आसान होता, एक लाइन में यदि ये खत्म हो गया तो फिर हमें इसको पढ़ने की जरूरत ही कहाँ पड़ती। तो कुछ न कुछ तो लोचा है, तभी तो इसके रूल्स बनाए गए हैं और जोड़ने के नियम भी अलग-अलग है। तो उन सब पर हम डिस्कस करेंगे। एक सामान्य रूल है, इसके एग्जाम्पल ले ले, जैसे आस्क में आप ING जोड़ोगे आस्किंग हो जाएगा, बाइंड में ING जोड़ोगे बाइंडिंग हो जाएगा। तो ये एक सामान्य रूल है, लेकिन इसके अलावा और हमें क्या-क्या देखना है। अब हमारा रूल नंबर वन आता है, जिन VERB के अंत में कॉन्सोनेंट हो और उससे पहले केवल एक वोवेल हो, वोवेल मतलब ए ई आई ओ यू, जिसे हम कहते हैं स्वर हिंदी में, तो कंसोनेंट यानी व्यंजन हो अंत में, सबसे अंत में तो क्या हो, कंसोनेंट हो, और उससे पहले केवल एक वोवेल यानी व्यंजन हो, तो ING जोड़ते समय अंतिम जो लेटर है ना, ये हमारा जो कंसोनेंट है अंतिम लेटर, उसको हम डबल कर देंगे फिर ING जोड़ देंगे। तो रूल्स आपको समझ में आ गया होगा। आप एग्जाम्पल लें, जैसे H I T, hit, hit means होता है मारना। तो ये देखिए यहाँ पे जो अंतिम लेटर है वो कंसोनेंट है यानी टी है, और उसके पहले केवल एक वोवेल, वो भी सही है, आई आ रहा है। तो अब इसमें ING जोड़ोगे ना तो अंतिम लेटर क्या है, टी, टी को आप डबल कर दो तो H I double T I N G, hitting हो जाएगा। आपको रूल समझ में आ गया होगा। और एग्जाम्पल ले, जैसे पुट में ING जोड़ोगे पुटिंग हो जाएगा, बिगिन में ING जोड़ोगे बिगिनिंग हो जाएगा, डिग में ING जोड़ोगे डिगिंग हो जाएगा। अब ये रूल्स वन का एक स्पेशल नोट और है जिसको हमें विशेष ध्यान देना है। क्या है भाई, जिन VERB के अंत में कंसोनेंट हो बिल्कुल हो पहले रूल के अनुसार, उससे पहले वोवेल भी हो बिल्कुल हो, परंतु अंतिम लेटर एक्स वाई या डब्ल्यू हो तो जो हमारा अंतिम लेटर है ना ये कंसोनेंट, ये डबल नहीं होगा। और अंतिम लेटर कौन सा हो, एक्स वाई डब्ल्यू। रूल हमारा पहला ही है, लेकिन इसमें थोड़ा सा अंतर क्या है कि यदि लास्ट का जो कंसोनेंट है ना वो एक्स वाई डब्ल्यू हो तो फिर हम उस लेटर को डबल नहीं करेंगे लास्ट वाले को। जैसे एफ आई एक्स फिक्स में ING जोड़ो। देखिए अंतिम लेटर कंसोनेंट भी है और उससे पहले वोवेल भी है, लेकिन यहाँ क्या है, लास्ट में एक्स है, इनमें से आ गया ना एक्स वाई डब्ल्यू में से, तो फिर आप इसको F I double X I N G नहीं करोगे, इसको डबल नहीं करना, केवल डायरेक्ट ING लगा दोगे। यहाँ भी P L A Y play है तो वाई है लास्ट में, उससे पहले वोवेल है, तो आप डबल नहीं करोगे, प्लेइंग हो जाएगा। ये है ड्रा, इसमें ING जोड़ोगे तो ड्राइंग हो जाएगा। ले ING जोड़ोगे लेइंग हो जाएगा। अब रूल्स नंबर टू क्या कहता है, जिन VERB के अंतिम लेटर से पहले एक से ज्यादा वोवेल हो तो केवल ING जोड़े। ये ध्यान रखना, जिन VERB का अंतिम लेटर है ना उससे पहले एक से ज्यादा वोवेल हो, जैसे एम डबल ई टी, देखिए यहां भी लास्ट में कंसोनेंट आ रहा है, ठीक है, लेकिन उससे पहले अब यहां एक से ज्यादा वोवेल आ रहे हैं तो फिर अब अंतिम लेटर को डबल नहीं करना, केवल क्या करना है, ING जोड़ दे, जैसे meet ING meeting, cheat ING cheating, lead ING leading, join ING joining. ये विशेष बात आपको ध्यान रखने, क्योंकि अंतिम लेटर से पहले यहाँ दो दो वोवेल है, इसलिए हम अंतिम लेटर को डबल नहीं करेंगे। रूल्स नंबर टू आपका क्लियर हो गया होगा, जैसे read plus ING reading. Rules number three क्या कहता है, जिन VERB के अंतिम लेटर, जिन VERB का अंतिम लेटर ई हो तो ई को हटा करके ING हम लगा देते हैं, जैसे लिव प्लस ING, अंतिम लेटर ई है तो ई को हटा दो यहां से और बाकी लिख करके ING लगा दो, तो L E A V I N G living हो जाएगा। ड्राइव, ई है अंत में, ING जोड़ो, ड्राइविंग हो जाएगा। राइट प्लस ING राइटिंग हो जाएगा, ई को हटा दो। सेव प्लस ING सेविंग हो जाएगा। लेकिन यहां आपको एक बात और ध्यान रखनी, क्या यदि VERB के अंत में डबल ई हो ना तो फिर ई को नहीं हटाते हैं। यहां तो सिंगल ई था, हमने हटा दिया, लेकिन अगर डबल ई हो तो फिर आप उसको नहीं हटाओगे। जैसे एग्री में आप यहाँ ई नहीं हटाओगे, डायरेक्ट ING जोड़ दोगे। सी में सीइंग आप लिख दोगे डायरेक्ट ING। फ्ली है, फ्लीइंग आप लिख दोगे। कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, आप इसको समझो। किताबों में तो बहुत दिया होगा, लेकिन आप इस चीज को देखो।
रूल्स नंबर फोर क्या कह रहा है? जिन VERB के अंत में आई ई हो तो आई ई की जगह वाई लगाकर ING जोड़ दो। आई ई हो अंत में तो आई ई को हटा दो और उसकी जगह क्या लिख दो? वाई और फिर ING लिख दो। जैसे L I E lie I N G लगाओगे तो आई ई को हटा करके वाई लगा दो, है ना? तो एल आई ई लाई तो लाइंग हो जाएगा। टी आई ई तो आई ई को हटा दो, वाई जोड़ दो, टाइंग हो जाएगा। Die D I E I N G जोड़ोगे, आई हटा दो, डाइंग हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है, केवल आप रूल्स को एक बार समझ लो। रूल्स नंबर फिफ्थ क्या कहता है? जिन VERB के अंत में केवल एक वोवेल हो, केवल एक, प्लस एल, वोवेल के बाद क्या जुड़ा हो? एल, और वो भी केवल एक, तो ING जोड़ते समय एल को डबल कर देते हैं। बहुत विशेष है, आपको बहुत कम जगह रूल्स मिलेगा, मैं आपको बता रहा हूं, विशेष ध्यान रखना। लास्ट में एक वोवेल हो ए ई आई ओ यू में से, और उसके बाद एल जुड़ा हो, यानी सबसे अंत में एल होगा तो वोवेल प्लस एल, तो ध्यान रखना ING जोड़ते समय एल को डबल करेंगे, लेकिन ध्यान रखना एल केवल एक ही होना चाहिए, वोवेल भी एक ही होना चाहिए। जैसे travel, T R A V E L, last में एल है, उससे पहले एक वोवेल है, तो आप क्या करोगे, इस एल को डबल कर दोगे, तो T R A V E double L I N G, travelling. Quarrel, I N G लगाओगे, लास्ट में एल है, उससे पहले ई एक वोवेल है, तो ये हो जाएगा क्वेरलिंग। तो यहाँ पे आपको ये देखना है, कॉन्सेप्ट समझना है। जैसे पेट्रोल प्लस ING, ये पेट्रोल वो ईंधन वाला पेट्रोल नहीं, पेट्रोलिंग जो होता है ना, गश्त करना या पहरा देना, उसको हम कहते हैं पेट्रोल। तो ING, तो P A T R O double L I N G, क्योंकि लास्ट में एल है और उससे पहले क्या है, वोवेल है, तो एल को आप क्या कर दोगे, डबल कर दोगे, ING जोड़ोगे तब। लेकिन यहाँ एक विशेष ध्यान रखना आपको क्या, जैसे अब इस वर्ड को देखो, ये steel, S T E A L, steel है, एक टर्म है स्टील, यानी VERB है, हम कहें VERB है, इसमें ING जोड़ोगे क्योंकि लास्ट में एल तो है, लेकिन यहाँ वोवेल क्या है, एक से ज्यादा है। हमारा रूल क्या था, केवल एक वोवेल हो प्लस एल हो, वो भी एक। तो अब जैसे ये स्टील है तो यहाँ दो वोवेल आ गया, तो ING लगाओगे तो आप सीधा सीधा लिख दोगे। वैसे ही मैं आपको एक और बता दूं जानकारी के लिए, यदि लास्ट में एल भी डबल हो, जैसे सी ए डबल आर काल होता है, तो C A double L I N G आप लिखोगे केवल डायरेक्ट, क्योंकि ING हमें जोड़ना है। तो ये रूल्स का आपको विशेष ध्यान रखना है।
अब आपको मैं कुछ बातें बताऊं, हमने जो पांच रूल बताए इन पे आप समझो कि 99% जो VERB है उनकी ING फॉर्म फिट होती है। केवल एक परसेंट VERB ऐसी है जो रूल से हटके होती है, और जब धीरे-धीरे आप प्रयास करोगे, प्रैक्टिस रहोगे तो आप अपने आप सीख जाओगे कि वो बहुत कम VERB, वर्ब्स ऐसी है जो रूल्स को फॉलो नहीं करती। जैसे बी प्लस I N G, अब देखिए यहाँ ई नहीं हटाया गया है, जबकि हमारा रूल्स ई हटाने का कहता है, तो आप सीधे I N G लिख देते हो। जैसे ओपन है O P E N I N G, तो लास्ट में क्या है कंसोनेंट, उससे पहले वोवेल है, तब ऐसा होता है तो हम लास्ट वर्ड को डबल करते हैं, लेकिन ये डबल नहीं किया गया है, ओपनिंग सीधा लिख दिया गया है। जैसे डी वाई डाई डाइंग, तो यहाँ ई नहीं हटाया गया है। एंटर, यहाँ भी ओपन वाला रूल्स फॉलो डायरेक्ट मतलब है, होना चाहिए डबल लास्ट में, लेकिन होता नहीं है। Entering, happen happening, offer offering, suffer suffering. तो ये कुछ VERB ऐसी है जो रूल से हटके चलती है, और ये सब कब आएगी, जब आप धीरे-धीरे प्रैक्टिस करोगे। मात्र एक परसेंट वर्ब्स ऐसी है जो ING फॉर्म के रूल्स को फॉलो नहीं करती है, बाकी तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। ये पांच जो मैंने रूल्स बताए इनको आप कंप्लीट कर लो, और बहुत इजी है, ऐसा नहीं है, जब आप प्रैक्टिस करते हो तो बहुत आसान हो जाता है आपके लिए। तो उम्मीद है साथियों आपको video पसंद आया होगा। यदि आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, video पसंद आया तो लाइक करें, अपने दोस्तों में साथियों में शेयर करें। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और मेरे साथ ENGLISH एंजॉय करते रहिए। आपका अपना channel SR JAJORIYA. Thank you. एक, एक बार फिर मिलेंगे नए video के साथ।